हेलो गाइस तो चलो अब हम अपना अभी का क्वेश्चन को करते हैं। इसके अंदर बेसिकली आपसे कभी कभार इंटरव्यू में पूछा जाता है कि आपको Web Testing जब आप करते हो कि आपको क्या-क्या जनरली प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है जब आप Web Testing करते हो। तो आपको ना इसका आंसर हमेशा पॉइंट्स की फॉर्मेट में देना चाहिए। लोग क्या करते हैं कि मुझे आ, इस बटन को क्लिक नहीं करना, ये इस तरीके के एरर मिलते हैं। ऐसा ना करके आप है ना इस तरीके से जैसे मैंने पॉइंट बनाए हैं इस तरीके से आप आंसर देना। पहले आप इसको कैटेगराइज करना अलग-अलग पॉइंट्स के अंदर, जैसे फर्स्ट पॉइंट है आपको फंक्शनैलिटी से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं मैं उसको नोटिफाई करता हूँ। फिर यूजर एक्सेप्टेंस के अंदर जो होता है यूजर इंटरफेस से रिलेटेड यूआई में कुछ कमियाँ वगैरह रहती है, major UI issue, minor UI issue, उसमें डाइवर्सिफिकेशन करता हूँ। फिर उसके बाद मैं परफॉर्मेंस से रिलेटेड इश्यूज को देखता हूँ कि कोई डाटा कितनी देर में लोड हो रहा है यूजिंग उसकी एपीआईज का, राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करके हम उसका एपीआई का टाइमिंग लोड देख लेते हैं। एक्सेल का कोई डाटा वगैरह उठाना है वहाँ से, अगर टेबल वगैरह आती है तो टेबल को लोड होने में कितना टाइम करना है, ठीक है। कोई भी वेबसाइट ओपन कर रहे हैं तो कितना टाइम लगा रहा है, लॉगिन से होम पेज तक जाने में कितना टाइम लग रहा है, तो वो सब परफॉर्मेंस रिलेटेड इश्यूज है उसको हम टैकल करते हैं। वो करने के बाद फिर हम डाटाबेस से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को देखते हैं, क्योंकि कभी कभार क्या होता है कि जो टेबल फॉर्मेट वगैरह होता है या फिर जो अ, एक बार ग्राफ को वो बेसिकली हम क्या करते हैं एक्सेल फाइल को हम बार फॉर्म में यूआई में रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो डाटा वहाँ से उठ के आता है। तो हम वो चेक करते हैं कि उस डाटा के अंदर क्या इशू तो नहीं है, तो डाटाबेस से रिलेटेड इशू है। और कभी कभार क्या होता है, जैसे मैंने एक दो बार फेस किया था कि टेस्ट एनवायरनमेंट का डाटा का जो, जो शो हो रहा था वो लिंकिंग गलती से बैकएंड पे स्टेजिंग एनवायरनमेंट की कर रखी, तो जो डाटाबेस से कनेक्टिविटी आपस में सही है या नहीं है, तो वो डाटाबेस से रिलेटेड इश्यूज यूआई के हम बताते हैं। कि फिर हम ओएस की कंपेटेबिलिटी की एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स होती है उसको हम टैकल करते हैं कि कोई चीज़ माइक्रोसॉफ्ट ओएस के अंदर चेक करके देखते हैं, फिर वही मैकिंटोश के अंदर चेक करते हैं, वही चीज़ लिनक्स के अंदर, सेम फंक्शनैलिटी सेम चीज़ें सब चीज़ वर्क कर रही है नहीं कर रही, ओएस की कंपेटेबिलिटी का इशू तो नहीं आ रहा, क्योंकि इससे रिलेटेड बहुत सारे पहले इश्यूज मिलते थे। आजकल उसको मल्टी ओएस के अंदर यूज करके अब वो इश्यूज थोड़े कम होते जा रहे हैं, लेकिन इसकी अब टेस्टिंग करी जाती है। वो करने के बाद फिर हम ब्राउजर्स की कंपेटेबिलिटी टेस्ट करते हैं कि अलग-अलग ब्राउजर के अंदर सेम ओएस के अंदर रख के, जैसे विंडोज़ के अंदर मैं काम कर रहा हूँ, विंडोज़ के अंदर मैंने चार पांच तरीके के ब्राउजर डाल के ऑटोमेशन स्क्रिप्ट चलाई या मैनुअल स्क्रिप्ट चलाई, कुछ भी हम उसकी कंपेटेबिलिटी चेक करते हैं। नेविगेशंस की हम वेरिफिकेशन करते हैं कि हमने राइट क्लिक करके देखा तो बैक में हमारे लॉग आउट कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहा। सेशंस को चेक करना, पॉपअप करना, रिफ्रेश करना, ये सब आप नेविगेशंस की एसोसिएटेड इश्यूज को आप टैकल करते हो। उसके बाद आप सिक्योरिटी ब्रीचेस वगैरह की सिक्योरिटी टेस्टिंग के अंदर आप उसको चेक करते हो कि कोई भी अनऑथराइज्ड यूजर के थ्रू हम लॉग इन कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे, तो वो सब सिक्योरिटी रिलेटेड प्रॉब्लम्स को हैंडल करते हैं। तो इस तरीके से जब आप कैटेगराइज करके Web Testing के प्रॉब्लम्स को आंसर करोगे तो सामने वाले को लगेगा इस बंदे को अच्छी तरीके से कैटेगराइजेशन भी आती है, कितने तरीके की टेस्टिंग करी है उसका भी पता लग गया है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को टैकल करिएगा Manual Testing से रिलेटेड। ऐसे ही अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो इस नंबर पर चाहे तो मुझे Google Pay वगैरह सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आप मुझसे कोई कोचिंग वगैरह लेना चाह रही है तो इस ईमेल आईडी पर आप मुझे कनेक्ट वगैरह कर सकते हैं। एक स्कैनर आ रहा होगा, आप स्कैन करके आप मुझे यूपीआई वगैरह प्रोवाइड कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करना ना भूलिएगा और Linkedin पर कनेक्ट रिक्वेस्ट मुझसे भेज सकते हैं कोई भी इंफॉर्मेशन जानने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट प्रोग्राम। Bye bye guys.